हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों वीडियो को शेयर कर दो। आज है तेरह दिसंबर और दोस्तों अभी अभी नई नोटिस निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूँ। रेलवे ग्रुप डी भर्ती 2022। दोस्तों रेलवे ग्रुप डी के बारे में नई नोटिस यहाँ पे निकल के आ रही है। आप लोगों का दोस्तों रिजल्ट डेट यहाँ पे आ चुका है, बिल्कुल आज है तेरह दिसंबर और अभी अभी नोटिस यहाँ पे निकल के आ रही है। रिजल्ट डेट आप लोगों का आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट है। बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस जो है रेलवे की तरफ से जारी किया गया है और अभी पाँच मिनट पहले दोस्तों ये नोटिस जो है रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है। तो दोस्तों मैं आपको ये नोटिस दिखाने वाला हूँ, साथ ही मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे कब आएगा, क्योंकि दोस्तों इस नोटिस में रिजल्ट डेट के बारे में जानकारी दिया गया है और पीईटी के बारे में जानकारी दिया गया है। तो आज ही की डेट में ये नोटिस निकल के आ रही है। तो चलिए दोस्तों जल्दी से नोटिस यहाँ पर देख लेते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और रेलवे के पल पल की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और जल्दी से चलते हैं, आपको नोटिस दिखाते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें, यहाँ पे देख सकते हो तेरह दिसंबर 2022 और आठ मिनट पहले दोस्तों यहाँ पे ये अपडेट निकल के आ रही है। तो चलिए हम लोग पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप लोग देखिए पीडीएफ ऑफिशियल नोटिस यहाँ पे ओपन हो चुका है। Government of India, ministry of railway, railway recruitment board. जी हाँ दोस्तों RRB. यहाँ पे सीए नंबर दिया गया है RRC zero one oblique twenty nineteen level one post. यहाँ पे देखोगे तो recruitment for various post in level one of seven CPC matrix, notice on CBT results regarding shortlisted of candidates for physical efficiency test PET. नीचे आओगे तो कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, जैसे बोला गया है कि सीबीटी का जो एग्जाम हुआ था दोस्तों, ये दोस्तों 17 अगस्त से लेकर 11 अक्टूबर 2022 तक जो है आप लोगों का यहाँ पे रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे देखिए नंबर टू मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है बोला गया है कि सीबीटी का जो रिजल्ट है दोस्तों 24 दिसंबर को आएगा। 24 दिसंबर को दोस्तों रिजल्ट आएगा या इसके पहले भी आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे आ सकता है। क्लियर है। एक यहाँ पे डेट, एक यहाँ पे इन्होंने एंड, एंड डेट दे दिया है 24 दिसंबर। 24 दिसंबर से पहले 110% इन लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि ग्रुप डी का रिजल्ट आ जाएगा। 24 दिसंबर से पहले भी आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे आ सकता है, नहीं तो 24 दिसंबर को दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे आएगा। क्लियर है। और आप लोगों का जो पीईटी होगा उसके लिए आप लोग तैयारी करिए, यहाँ पे बोला गया है, क्योंकि आप लोगों का जो पीईटी होगा ये जनवरी 2023 में होने वाला है। तो जनवरी 2023 में दोस्तों आप लोगों का पीईटी होगा और 24 दिसंबर को आप लोगों का रिजल्ट आएगा। 24 दिसंबर को आप लोगों का रिजल्ट आएगा या फिर 24 दिसंबर से पहले भी आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे आएगा। इस नोटिस में यही जानकारी है, बिल्कुल ऑफिशियल यहाँ पे नोटिस है, डेट यहाँ पे मेंशन है तेरह दिसंबर 2022। मैं ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके इस नोटिस को आप लोग चेक कर लो। तो बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस है, 24 दिसंबर को आप लोगों का रिजल्ट आएगा। 24 दिसंबर से पहले भी आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे आ सकता है। बाकी जनवरी में आप लोगों का पीएटी होगा। Thank you दोस्तों, कैसा लगा अपडेट जरूर बताइएगा। धन्यवाद।